क्रिया कलाप दो, मनुष्यों का अवलोकन इस क्रिया कलाप में हम मनुष्य के विभिन शारिक लक्षणों का अवलोकन करेंगे आज स्कूल चाना है, साइन्स प्राक्टिकल है? हाँ, हाँ, चाना है अरे वाँ, बच्छों, क्या कर रहे हैं आप लोग? किसे बात कर रहे थे? अच्छा, तो सबसे पहले मुझे अपने नाम बताओ, आप लोग, आपका नाम क्या है? मेरा नाम नियती है, तुमारा? मेरा नाम चीनू है, मेरा नाम चिक्की है, आदेती है ओके, अरे वाँ, चलो, आज हम लोग, आप सभी के वजन, लंबाई, आपकी हतेली की लंबाई, चोड़ाई, अंगुठे के निशान, इन सब का मापन करते हैं इसके लिए, आप लोगों को मैं केक एक पेज, पैन देती जा रही हूँ इसमें आप लोगों को करना क्या है, जब हम आपकी लंबाई और वजनादी का मापन करेंगे, तो आप इनमें उसे क्या करेंगे, लेकिन नाम लिख लीजए, और जैसे ही हम वजन का मापन आपका लेते जाएंगे, उसे उसमें नोट करते जाना तो चीनू, पहले आपसे शुरुवात करें, चलिए, आईए, तो चीनू का वजन आया है, 45.8 किलोग्राम, ठीक है, आदी, आप आजाए, आदी का वजन है, 54 किलोग्राम, चलिए चिकी, और चिकी का वजन है, 54 किलोग्राम, अब बारी आती है, नियती की, चलो, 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 अब तुम्हारी लंबाईयों का मापन करते हैं, ठीक है, देखो, इसके लिए हमने यहाँ एक स्केल बनाई हुई है, तीन फिट, चार फिट, और चार फिट, छे इंच से लेकर, पांच फिट, छे इंच दर, ठीक है, इसके लिए भी शुरुआ चिनो, तुमसे करें, ठीक है, चलो, आजाओ चिनो, ठीक से खड़े हो चिनो, ठीक से खड़े हो चिनो, खटो तु, चिनो की लंबाई आई है, चार फिट, दस इंच, चलो आदी, अब तुम्हारी बारी, यह तो उससे भी लंबाई है, चलो, आदी की लंबाई है, पांच फुट, चार इच, नेक्स बारी आती है, चिकी की, चलो चिकी, अब तो चिकी की लंबाई मिल रही है, हमें, पांच फुट, एक इंच, और लास में नेती, चिकी की लंबाई भी उतनी ही आ रही है, चलो देखते हैं, चिकी की लंबाई भी भही है पांट कुट एक इंच तो चलो बच्चो अब हम तुम सभी की हथेलियों की लंबाई और उसकी चोड़ाई नापते हैं तो चलो चीनू फहले अपना हाथ सामने लाओ चीनू की लंबाई हथेली की लंबाई है 16 सेंटिमेटर और इसकी चोड़ाई हथेली की है 7 सेंटिमेटर ठीक है अच्छा चलो तुम्हारी तरजनी उंगली भी नाप लेते हैं ये है 6 सेंटिमेटर चलो नोट कर लो चीनू आदी आप अपना हाथ सामने लाएं आदी की हथेली तो बहुत लंबी है भाई ये है 18 सेंटिमेटर और इसकी चोड़ाई देखें ये है 8 सेंटिमेटर तुम्हारी तरजनी उंगली ये है 7 सेंटिमेटर चलो चीकी तुम्हाजो चीकी की हथेली की लंबाई है 15.5 सेंटिमेटर और इसकी चोड़ाई हथेली की है 6.5 सेंटिमेटर लाओ तुम्हारी तरजनी उंगली भी माप लें ये है 6 सेंटिमेटर चलो नियती तुम्हारी बारी नियती की हथेली की लंबाई 16 सेंटिमेटर है और इसकी चोड़ाई 7.7 सेंटिमेटर इसके बाद इसकी तरजनी उंगली नाप ली जाए ये है 7 सेंटिमेटर सभी अपने अपने हथेली की लंबाई चोड़ाई और तरजनी उंगली की लंबाई नोट कर लो बच्चों आप लोगों को पता है हम सबी के हातों के अंगूठे के निशान अलग-अलग होते हैं अच्छा ऐसा भी होता है कि हम सब के हातों के अंगूठों के निशान अलग-अलग होते हैं हां चलो करके देख लें चलो चीनों तुमसे शिर्वात करते हैं यहां से बेरी गुड, चलो आदी, बेरी गुड, चलो चिक्टी, अब तुमारी बारी, बेरी नाइस, चलो नीती, बेरी गुड, तुम सभी के अंगुठे के निशान अलग-अलग हैं, चिक्की तेरा दिखा, मैं, हम दुनों के तो एक जैसा ही है, बेटा, इसे पहले लेंज से बारी किसी देखना होता है, तब ही हम इसका अंदर समझ पाते हैं, चिक्की और चीनू की तरह, जितने भी मनुष्य हैं, उनके अंगुठे के निशान अलग-अलग होते हैं, तो इस ग्रिया कलाप से हमने यह देखा कि एक ही जाती के सदस्यों में समानता के साथ साथ अंतर भी पाय जाते हैं, इन ही अंतर को हम विभनताय कहते हैं, इन विभनताओं के कारण ही हम एक ही जाती के सदस्यों को व्यक्तिगत इस्तर पर पहचान पाते हैं,